इंडियन टीम को रोता हुआ देखकर हर एक भारतीय के दिल में आँसू हैं। आखिरकार इंडियन टीम दोस्तों एक हार और पूरे सपने की ऐसी की तैसी हो गई। क्या हुआ दोस्तों, वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया लेकर चली गई। आखिरकार इंडिया के खिलाड़ी इतने मायूस क्यों हो गए? विराट कोहली से लेकर मोहम्मद सिराज, रोहित शर्मा, हर एक खिलाड़ी के आँसू निकल रहे हैं। आज पूरा देश रो रहा है। आखिरकार दोस्तों जिस टीम को लग रहा था कि वर्ल्ड कप ट्रॉफी लेकर जाएगी, आज वही टीम खून के आँसू रो रही है। पूरे देश में दोस्तों मातम सा छाया हुआ है। बार बार ये हार, इतनी शर्मनाक हार, आखिरकार वर्ल्ड कप का सपना ले डूबी। virat kohli, rohit sharma, Mohammed Siraj, Jasprit Bumrah, Shreyas Iyer, K L Rahul, एक से बढ़कर एक बड़े दिग्गज, मगर सबके आँखों में आँसू। और एक तरफ ऑस्ट्रेलिया पाँच बार की वर्ल्ड चैंपियंस और छठी बार अपने नाम किया ये वर्ल्ड कप ट्रॉफी। दोस्तों आखिरकार इस मैच में सबसे बड़ा पनौती कौन है, आप लोग देख सकते हैं, जिसने वर्ल्ड कप हरवाया है आखिरकार आपके सामने है। मोदी जी ने अगर दोस्तों वर्ल्ड कप मैच देखने ना जाते तो दोस्तों मैच शायद ये इंडिया के हाथों में होता। तो दोस्तों आपको बता दें कि 2014 से जब से मोदी जी की सरकार बनी है, तेरह में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन, तेरह में दोस्तों इंडिया टीम ने लास्ट ट्रॉफी जीती, तो उसके बाद तक आज तक कोई भी ट्रॉफी नहीं जीती। और देख सकते हैं ऑस्ट्रेलियन कप्तान को वर्ल्ड कप देख करके मोदी दो शब्द भी नहीं बोल सके अपने खिलाड़ियों के लिए। तो दोस्तों ये कहाँ चूक हुई, कहाँ गलती हुई, आखिरकार कैसे टीम इंडिया हार गई। दोस्तों महेंद्र सिंह धोनी भी खून के आँसू रो रहे थे, अपने पत्नी के साथ बैठ रहे बैठ रहे थे इस मैच को देखने के लिए, और उनके भी होश उड़ गए थे एक टाइम पर कि आखिरकार ये क्या हो रहा है इंडियन <clears throat> खिलाड़ियों के साथ में। जिस प्रकार से महेंद्र सिंह धोनी के साथ 2015 में हुआ था, उसी प्रकार दोस्तों इंडिया टीम के साथ 2019 में दोस्तों इतना दुख सहा नहीं जाता। आखिरकार क्या virat kohli, rohit sharma जैसे दिग्गज खिलाड़ी ये लोग वर्ल्ड कप डिजर्व नहीं करते थे? क्या इनकी मेहनत में कोई कमी नजर आ रही थी आपको? विराट कोहली ने जब वर्ल्ड की सबसे ज़्यादा रन सात सौ ग्यारह, सात सौ पैंसठ रन बना दिए, और दोस्तों दूसरी तरफ ऑस्ट्रेलिया टीम सिर्फ और सिर्फ बड़े मैचों में प्रेशर झेलने की दम रखती है, आज वो टीम इंडिया से उठा करके वर्ल्ड कप लेकर चली गई और पूरा देश देखता रह गया। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोहम्मद शमी, जिसको कहते थे बहुत अच्छा बॉलिंग करवा रहे हैं, उनके आंखों में भी आंसू। अपने सदी के महानायक विराट कोहली, इनको भी दोस्तों देख सकते हैं टोपी से बार-बार अपने मुंह को ढकना, और रोहित शर्मा के आंखों में आंसू, मोहम्मद सिराज के आंखों में आंसू। पूरा देश इस मातम को दोस्तों भुला नहीं पाएगा शायद। पूरी दुनिया में दोस्तों इन खिलाड़ियों का दर्द देखकर हर एक आदमी अंदाजा नहीं लगा सकता कि आखिरकार virat kohli, rohit sharma के दिल में क्या बीत रहा होगा। आखिरी वर्ल्ड कप था कोई भी खिलाड़ी दोस्तों दूर दूर तक कोई भी टीम इनसे मुकाबला करने के लिए थर थर कांप रही थी, मगर एक हार शर्मनाक और पूरी सपने की तहस नहस कर दी। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मोहम्मद शमी, virat kohli, rohit sharma, कोई ऐसा खिलाड़ी ना हो जो ना रोया हो और दोस्तों कोई ऐसा फैंस ना हो जिसकी साँसें ना रुकी हों। तो आखिरकार दोस्तों क्या हुआ, क्या यहाँ पे जितने सेलिब्रिटी आए हैं, क्या दोस्तों virat kohli की अनलकी वाइफ अनुष्का शर्मा की वजह से वर्ल्ड कप हारे, या फिर दोस्तों जो भी लोग यहाँ पे किस प्रकार से, चलिए बात कर लेते हैं आखिरकार पूरे मैच में हुआ क्या था, पूरी कहानी बताते हैं कि किस प्रकार दोस्तों शुभमन गिल और रोहित, जब सबसे पहले टॉस होती है, टॉस होने के बाद दोस्तों शुभमन गिल और रोहित शर्मा जब बैटिंग दोस्तों ले लेते हैं, पैट कमिंस टॉस जीत जाते हैं, मैच का वहीं से रुख मुड़ जाता है। आखिरकार ऑस्ट्रेलियन खिलाड़ी दोस्तों बल्लेबाजी करते हैं और उन्होंने मगर डिफरेंट चीज चूज किया, फील्डिंग करने का निर्णय लिया और उसके बाद दोस्तों कोई दिक्कत नहीं थी, इंडिया बैटिंग करना चाहती थी और इंडिया को बैटिंग करने का मौका मिला। मगर दोस्तों जब <clears throat> rohit sharma एक तरफ अच्छे शॉट लगा रहे थे, वहीं दोस्तों शुभमन गिल जब एक गलत शॉट खेल करके उनको इसी प्रकार का कोई जख्म लेने की जरूरत नहीं, जब रोहित शर्मा अच्छा खेल रहे थे तो उनको शुभमन गिल को कट या शॉट लगा करके आउट होना दोस्तों वहीं से काफ़ी ज़्यादा लोग डिप्रेशन हुआ। मगर दोस्तों जब एक अंदर शेर बैठा virat kohli, उसके एंट्री होती है तो देश में एक भी परसेंट की चिंता नहीं थी कि हम वर्ल्ड कप हार जाएँगे। मगर जैसे virat kohli अंदर आए और रोहित शर्मा के साथ में एक धीरे धीरे पारी को संभाला गया और रोहित शर्मा एक अग्रेशन के साथ फिर भी दूसरे एंड पर खेल रहे थे। उसके बाद आपको पता है कि जब विराट रो, रोहित शर्मा ने दोस्तों दो लगातार एक चौके एक छक्के मार दिए, उसके बाद भी दोस्तों रोहित शर्मा ने जब अपना रौद्र रूप दिखाया और वहां पे ट्रेविस हेड ने दौड़कर दोस्तों भागते हुए रोहित शर्मा का कैच पकड़ा, तो पूरे वर्ल्ड कप की शर्मनाक और दिल और धड़कन वहीं से दोस्तों सभी की साँसें रुक गई थी कि जब से रोहित शर्मा का विकेट गिरा दोस्तों एक तरफ शुभमन गिल जा ही चुके थे, दूसरी तरफ रोहित शर्मा का भी विकेट गिर गया। तो इससे दोस्तों देश में बहुत ही ज़्यादा सैड माहौल हो गया था। सभी को यह लगने लगा था कि आज क्या हो रहा है आखिरकार अपने ग्यारह स्टार खिलाड़ियों के साथ, जो एक से बढ़कर एक दिग्गज खिलाड़ी वर्ल्ड कप में तबाही मचा रहा था, अपने बल्ले से आग उगल रहा था, आज वही बल्ले दोस्तों खून के आंसू रोने के लिए पूरे देश को मजबूर कर देंगे। उधर दोस्तों आपको पता है रोहित शर्मा की विकेट गिरते ही श्रेयस अय्यर की एंट्री होती है। श्रेयस अय्यर के ऊपर लोगों को विश्वास था, मगर एंड मौके पर जब श्रेयस अय्यर को पूरे देश की जरूरत थी तब श्रेयस अय्यर ने इतना बड़ा धोखा दे दिया अपने देश को कि दोस्तों चार रन बना करके तुरंत आउट हो गए। श्रेयस अय्यर की विकेट दोस्तों बहुत ही बड़ी virat kohli को सदमे में डाल दी और उनके ऊपर दबाव डाल दिया और उनके कंधे पर पूरा दरोमदार आ गया।
श्रेयस अय्यर को इतना गलत शॉट खेल करके आउट नहीं हुआ तो थोड़ा टाइम लेते, गेंद खेलते, देखते पिच कैसी है, फिर उसके बाद स्टार्ट होना चाहिए था। मगर नहीं, वो कहाँ रुकने वाले, वो तो शानशाह हैं, अपनी हेकड़ी में अपने घमंड में चकनाचूर दोहरा दो शतक मार के आए बैक टू बैक और अपनी टीम को लेकर डुबा के चले गए। उनको दोस्तों थोड़ा टाइम देना चाहिए था। अगर के एल राहुल, virat kohli उसके बाद आ जाते हैं दोस्तों, श्रेयस अय्यर के जाने के बाद पूरा देश गमगीन हो गया। और के एल राहुल दोस्तों आए virat kohli के साथ पार्टनरशिप करना तो चाहे, मगर इतनी स्लो खेल गए, के एल राहुल के पास इतना दबाव आ गया कि के एल राहुल का दबाव के चक्कर में virat kohli भी दबाव में आ गए। और दोस्तों virat kohli की अर्धशतक जब पूर्ण होती तो लोगों को एक उम्मीद थी कि आखिरकार आज वर्ल्ड कप जीत जाएगी इंडिया, जब तक virat kohli है तब तक कोई हरा नहीं सकता। मगर दोस्तों जब 50 रन पूरे हो अर्धशतक के बाद जब चौवन रन बना के virat kohli खेल रहे थे, पैट कमिंस की बॉलिंग आई तो दोस्तों वहां पे virat kohli के लिए बहुत ही बड़ा जैसे कट मारा, पीछे जाके स्टंप में गेंद लड़ी और virat kohli के दिल में जाके धक्के से मच गया। पूरा दोस्तों मैच का गेम वहीं से खत्म हो गया। virat kohli आउट को देख करके दोस्तों पूरा देश रोने लगा कि आखिरकार आज ये क्या हो गया virat kohli के साथ में। दोस्तों कैच आउट होता, स्टंप आउट होता, समझ में आता, जब गेंद बल्ले से लड़ के दोबारा स्टंप में गई तो दोस्तों virat kohli के आंसू रुके नहीं और वो सीधा पवेलियन की तरफ चले गए। दोस्तों main reason turning point virat kohli के आउट होने के बाद जो और के एल राहुल हैं उनके ऊपर और ज़्यादा दबाव आ जाता है, इतनी स्लो पारी खेल जाते हैं कि हारने का रीजन वही दोस्तों बन ही जाता है। के एल राहुल और उसके बाद यहाँ पे दोस्तों रविंद्र जडेजा को भेजा जाता है, वो भी नौ रन बना करके आउट हो जाते हैं और ये दुख खत्म नहीं होता। 2019 का वर्ल्ड कप वाला दुख दोस्तों ये फिर से एक बार virat kohli के सर पे चढ़ा। और जिस प्रकार से दोस्तों हर बार बड़ी चैंपियंस ट्रॉफी में virat kohli को रोते हुए पूरा देश रोता है, वो दोस्तों बहुत ही दर्दनाक मोमेंट होता है। और देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों शुभमन गिल से जो आस लगा रहे थे लोग, शुभमन गिल ने भी कोई खास प्रदर्शन नहीं किया। दोस्तों जड्डू के आउट होने के बाद सूर्य कुमार यादव आते हैं, के एल राहुल के साथ बैटिंग को संभालते हैं, मगर वो अपने जिस लेवल के लिए जाने जाते उस लेवल में आज खरे नहीं उतरे। यहाँ पे दोस्तों बहुत ही बड़ी मिस्टेक हुई सूर्य कुमार यादव के एल राहुल जब 40 ओवर के बाद दोनों खेल रहे थे और अचानक से के एल राहुल की विकेट, वो भी 100 रन से सौ, सौ से ज़्यादा गेंद, 60 से कम रन, दोस्तों बहुत ही ज़्यादा दुख हो रहा था पूरे देश को। इतनी स्लो पारी, वही पारी दोस्तों अगर 100 रन जितनी 100 गेंद खेली थी, अगर के एल राहुल 100 रन भी बना देते उसी गेंदों के साथ तो शायद स्ट्राइक मेंटेन होता, तो शायद भारत का आज ये सपना न टूटता। और दोस्तों यही सबसे बड़ी मिस्टेक हो गई कि रोहित के आंसू, विराट के आंसू, मोहम्मद सिराज के आंसू, जसप्रीत बुमराह के आंसू, सभी के दोस्तों आंसू आज निकल पड़े फाइनल में। इसीलिए दोस्तों इंडिया टीम अभी तक 10 साल हो गए कोई भी बड़ी फाइनल ट्रॉफी नहीं जीत पाई है और पूरे देश को रुला कर चले गए। सूर्य कुमार यादव भी दोस्तों लास्ट में छह मार छह मारने वाले जाने जाने वाले बल्लेबाज, वो भी दोस्तों रो देश को रोता हुआ छोड़कर चले गए। और दोस्तों बॉलिंग में एक टाइम में जब अपने मोहम्मद शमी सिराज आते हैं और 10 ओवर की बॉलिंग शुरुआत में तीन विकेट करा देते हैं, सतहत्तर रन पर तीन विकेट, तब तो लग रहा था कि शायद इंडिया जीत जाए, मगर वो भी सपना दोस्तों ट्रेविस हेड और मार्नस लबुशेन ऑस्ट्रेलिया के दो ऐसे खिलाड़ी निकल गए जो पूरी इंडिया टीम को दोस्तों रोने पर मजबूर कर दिया और वर्ल्ड कप छीन कर ले गए। दोस्तों क्या लगता है क्या ज़्यादा मेहनत करने वाले खिलाड़ियों के साथ यही होता है? जिस प्रकार से एबी डिविलियर्स ने आज तक कोई वर्ल्ड कप ट्रॉफी नहीं उठाई, उसी प्रकार से विराट कोहली ने दोस्तों यहाँ पे अपनी यहाँ पे 2011 को छोड़ दिया जाए तो वर्ल्ड कप की ट्रॉफी दोस्तों इन सभी दोनों खिलाड़ी रोहित शर्मा virat kohli के लिए एक सपना बनकर रह गया और जो कभी पूरा नहीं होगा। तो दोस्तों अब देखना होगा क्या रोहित शर्मा virat kohli संन्यास लेंगे या फिर दोस्तों अगले वर्ल्ड कप में दोबारा से लौट कर आएंगे। अगर आएंगे इतने बूढ़े हो जाएंगे, क्या यही प्रदर्शन देखने को मिलेगा virat kohli और रोहित शर्मा के बल्ले से? दोस्तों ये बहुत भविष्य की बात है और इसके बारे में जितना दोस्तों दुख प्रकट किया जाए वो कम है। आप देख सकते हैं सचिन तेंदुलकर हर एक रोते हुए खिलाड़ी को आ, मतलब वहाँ पे समझा रहे हैं कि होता रहता है। virat kohli को कंधे से गले लगाकर खड़े थे और काफ़ी देर तक प्लेयरों को समझाया, मगर किसी के समझ में नहीं आया। सभी को सिर्फ और सिर्फ वर्ल्ड कप की ट्रॉफी दिख रही थी या तो उसके बाद उनके मायूस चेहरे। तो दोस्तों अगर इंडिया की बुरी हार पर आप लोग क्या कहना चाहते हैं कमेंट्स में ज़रूर लिखिए। दस के दस मैच जीतने वाली टीम, एक टीम हार, एक दिन बुरा दिन आ गया और पूरे देश को रुलाकर चला गया। मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहता हूं, बस आप लोग दोस्तों समझ सकते हैं कि आखिरकार देश में और अपने प्लेयरों में कितना गम और दुख का माहौल है इस वर्ल्ड कप को लेकर के। जिस प्रकार एक तरफ इंडिया टीम की हवा बंधाया गया था मीडिया के द्वारा, आज वो हवा निकल कर बाहर हो गया। और दोस्तों सलाम है उस बल्लेबाज को, ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया के धाकड़ बल्लेबाज, जिसने दोस्तों वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप में शतक मार के इंडिया टीम को एक बार हराया। अब वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल मुकाबले में एक बहुत ही जानदार पारी खेली, शतकीय पारी खेली और अपनी टीम को वर्ल्ड कप ट्रॉफी अकेले दम दोस्तों वही ट्रेविस हेड एक ऐसा खिलाड़ी है जिसने रोहित शर्मा का कैच पकड़ा और शतक मारकर अपनी टीम को जितवाया। बहुत ही बहुत बहुत कांग्रेचुलेशन उनके लिए दोस्तों, ताली बनती है। और अपने इंडियन टीम के प्रदर्शन में कोई कमी नहीं, बस आज दिन बुरा था, गेम खराब हो गया, वर्ल्ड कप ट्रॉफी चली गई, मगर अपने विराट, अपने जितने भी खिलाड़ी हैं वो सभी खिलाड़ी प्रदर्शन से दोस्तों कोई दुखी नहीं है, बस दिन खराब होने की वजह से दिल टूटा है पूरे देश का। आप लोग दोस्तों अगर सहमत हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ट्रॉफी नहीं आई तो क्या हुआ, मगर खिलाड़ियों ने दोस्तों 10 मैच जिताकर अपने देश को गर्व से महसूस तो करवाया, इतना ही बहुत है। अब ट्रॉफी तो ये तो दोस्तों किस्मत, भाग, लक सब चीज़ का साथ होता है। आप लोग भी समझ सकते हैं कि virat kohli rohit sharma के दिल में आज क्या बीत रही होगी। मुझसे बोला नहीं जा रहा, मिलता हूँ फिर आपको अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार।